हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 36 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट 25november 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। उप विषय पंचायती राज तथा नगर प्रशासन का निर्माण। देखो क्या कहा जा रहा है कि पंचायती राज और नगर प्रशासन के निर्माण के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ते हैं पंचायती राज। देखो क्या कहा गया पंचायती राज में। ग्राम सभा एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों, कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 साल या उससे ज़्यादा हो, जिसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो, जिसका नाम मतदाता सूची में हो, वह ग्राम सभा का सदस्य होता है कि एक सभा होती है। देखो क्या कहा जा रहा है कि ग्राम सभा पंचायत क्षेत्र में रहने वाले उन सभी वयस्कों की एक सभा होती है। वयस्क किसे कहा जाता है? जिसे वोट देने का अधिकार हो। तो ग्राम सभा में पंचायत क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की एक सभा होती है। एक ग्राम पंचायत कई वार्डों में बटा होता है। तो ग्राम पंचायत जो है वो कई वार्डों में बटा होता है। प्रत्येक वार्ड अपना एक प्रतिनिधित्व चुनता है, जो वार्ड के पंच के नाम से जाना जाता है। ध्यान से समझो, पहले तो क्या है, जितने भी वयस्क हैं ना वो मिलकर एक सभा बनाते हैं। उन सब और जो ग्राम पंचायत है वो वार्ड अलग अलग वार्डों में क्या होती है, बटी हुई होती है और प्रत्येक वार्ड से एक प्रतिनिधि चुना जाता है और उसे पंच कहा जाता है। इसके साथ पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर सरपंच को चुनते हैं और जो पंचायत क्षेत्र के लोग हैं, जो पंच है, वो मिलकर किसको चुनते हैं, सरपंच को चुनते हैं, जो पंचायत का मुखिया होता है। वार्ड, पंच और सरपंच मिलकर ग्राम पंचायत का गठन 5 साल के लिए करते हैं। आगे देखो क्या कहा गया है। देखो यहाँ से समझो, पहले देखो, पहले वार्ड के मेंबर्स, पहले क्या हुए, गाँव जो भी वयस्क है, मतलब जो भी क्या है एक एरिया के जो भी लोग हैं, जो वयस्क हैं, जिनको वोट देने का अधिकार है, वो एक सभा बनाते हैं। उन सभा में एक प्रतिनिधित्व चुना जाता है जो उनका लीडर हो जाता है, उसे पंच कहते हैं। और ये पंच मिलकर अलग अलग वार्ड के क्या मिलकर पंच मिलकर एक सरपंच बनाते हैं। ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है जो ग्राम सभा का सचिव भी होता है। सचिव का चुनाव नहीं होता, इसकी सरकार द्वारा नियुक्ति की जाती है। सचिव का चुनाव नहीं होता है, वो क्या है, सरकार द्वारा उसकी नियुक्ति की जाती है। सचिव का काम है कि ग्राम सभा तथा ग्राम पंचायत में बैठक बुलाना, जो भी चर्चा और निर्णय हुए हैं उनका रिकॉर्ड रखना। तो सचिव का काम क्या है, उसका, उसमें कोई काम नहीं है, उसका काम है जो भी काम किए जा रहे हैं उसका रिकॉर्ड रखने का काम किसका है, सचिव का है। अब हम देखते हैं नगर प्रशासन क्या कहता है। नगर प्रशासन पूरे नगर को अलग-अलग वार्डों में बांटा जाता है। जैसे ग्राम को बांटा गया वैसे ही नगरों को क्या किया जाता है, वार्ड में बांटा जाता है। हर वार्ड से एक पार्षद का चुनाव होता है। वार्ड में रहने वाले वयस्क पार्षद का चुनाव करते हैं। वयस्क देखो वही आ गया कि जिसे वोट देने का अधिकार होता है, जो 18 साल से अधिक होता है, ठीक है। तो पूरे नगर को वार्ड में बांटा जाता है और हर वार्ड से एक पार्षद चुना जाता है। पार्षद कौन होता है, पार्षद वार्ड में रहने वाले सभी वयस्क पार्षद का चुनाव करते हैं। अब सभी पार्षद मिलकर क्या करते हैं, मेयर का चुनाव करते हैं जो नगर का मुखिया होता है या निगम का मुखिया होता है। पार्षद और मेयर मिलकर क्या करते हैं, नगर के 5 साल का गठन करते हैं। देखो पहले तो क्या किया, कुछ लोगों ने मिलकर जो वयस्क है उन्होंने वोट दिए और पार्षद का चुनाव किया। पार्षद, सभी पार्षद मिलकर मेयर का चुनाव करते हैं जो निगम का क्या होता है, मुखिया होता है। और इसके बाद ये पार्षद और मेयर मिलकर क्या करते हैं, 5 साल तक सरकार का गठन करते हैं। नगर निगम के कुछ निर्णय ऐसे होते हैं जो सारे संसार को, सारे शहर को प्रभावित करते हैं। ऐसे जटिल निर्णय पार्षदों के समूह द्वारा लिए जाते हैं। मान लो कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना है तो एक पार्षद नहीं लेगा, उनका समूह मिलकर ये डिसीजन लेंगे।
कुछ पार्षद मिलकर समितियां बनाते हैं और विभिन्न मुद्दों पर चर्चा कर उनका निर्णय लेते हैं, ठीक है। तो बहुत ही आसान सा, मतलब देखो जैसे इलेक्शन है ना उसी को समझाया गया है कि गाँवों में किस तरह इलेक्शन होता है और शहरों में किस तरह से इलेक्शन होता है। वहाँ पे पंच कहा जाता है, सरपंच कहा जाता है, यहाँ पे पार्षद कहा जाता है शहरों में, और मेयर कहा जाता है, ठीक है। अब क्वेश्चन है दोनों बहुत ही आसान है। ग्राम पंचायत का चुनाव किस प्रकार होता है, नगर निगम का चुनाव किस प्रकार होता है, तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ से देखते देखो यहाँ से, यहाँ से आप लिख देंगे यहाँ से, ठीक है। आंसर नंबर वन, ग्राम पंचायत कई वार्डों में बटी होती है, प्रत्येक वार्ड अपना प्रतिनिधित्व चुनता है जो वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है। इसके साथ पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर सरपंच को चुनते हैं जो पंचायत का मुखिया होता है। यहाँ तक ये हो गया। अगर हम सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं कि नगर निगम में प्रशासन कैसे होता है, तो यहाँ से लिखेंगे। नगर पूरे शहर को अलग अलग वार्डों में बांट जा, दिया जाता है और हर वार्ड में एक पार्षद का चुनाव होता है। वार्ड में रहने वाले सभी वयस्क, इस लाइन को हटा दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि सभी क्या है, सभी वयस्क क्या करते हैं, पार्षद का चुनाव करते हैं। सभी पार्षद मिलकर मेयर का चुनाव करते हैं जो नग, जो क्या है, नगर निगम का मुखिया होता है। थोड़े से लेंथी क्वेश्चन है, लेकिन आपकी वर्कशीट में बहुत कम क्वेश्चंस आते हैं, तो इस बार थोड़ा से क्वेश्चन आए तो आपको ये लिखने हैं। तो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन का आंसर हमने देख लिया है। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.